अगर आपको आपकी शादी को चलाना है दूर तक, तो अपने माबाप को कभी न बता ये बाते एक हर मामले में पेरेंट्स का लाना सही नहीं, बच्पन से ही हमें सिखाया जाता है कि पेरेंट्स से हर बात शेयर करने चाहिए ऐसा इसलिए ताकि मावाप को पताच रहे कि बच्चे की लाइफ में आखिरकार चल क्या रहा है हाला कि शादी के बाद ऐसा नहीं करना चाहिए बढ़ जाएंगी दूरिया दरसल शादी के बाद पेरेंट से हर बात शेयर करने पर न केवल पती-पत्नी का रिष्टा खराब हो सकता है बलकि ससुराल वालों के मन में भी आपके लिए खटास पैदा हो सकती है हैपी मेरेज का जान ले फंडा शादी के बाद लाइफ एकदम सी बदल जाती है इस रिष्टे को निभाने के लिए बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है यही एक वजह भी है कि कभी कभार अपनी शादी को हैपी बनाए रखने के लिए पैरेंट से कुछ बाते च्छिपानी पड़ती है Day-to-day अपडेट्स नो डाउट शादी के बाद नए घर में नए माहूल में एड़्जस करने में बहुत मुश्किल आती है लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि आप एक एक बात अपनी मा या बहन के साथ शेयर करे ननन भावी की बाते यह कहना कुछ गलत नहीं होगा शादी के बाद नए रिष्टे बनाने की पूरी जिम्मेदारी एक लड़की की होती है ऐसे में अगर आप अपनी ननन की छोटी छोटी बाते अपने घर कहेंगी तो इससे उनकी इमेज खराप हो सकती है सास के ताने सास की हर बात अपने माई के पहुँचाना ठीक नहीं है ऐसा इसलिए क्योंकि आपकी माँ को गलत लग सकता है कि उनकी बेटी को एड़्जेस करने में दिक्कत आ रही है जिसकी वजह से रिष्टों में गलत खेमी बढ़ सकती है ससुराल वालों के रिष्टे आपके परिवार में जो आपसी मन मुटाव चला रहा है उसका जिक्र कभी भी अपने माई के में न करे ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आपके घरवालों के मुह से कुछ भी निकल गया तो उसका असर आपके शादिशुदा रिष्टे पर पड़ेगा पती पतनी की इंटिमेट बाते फैमिली कब प्लैन करनी है कितने बच्चे करने है बड़े पर क्या गिफ्ट मिलेगा इस तरह की बातों को कभी भी अपने पेरेंट्स से शेयर न करे ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें उनके सोचने का नजरिया एकदम अलग हो सकता है पती के साथ जगडा हर कपल में किसी न किसी बात को लेकर लड़ाई होती है ऐसे में हर लड़ाई के बारे में अपने पेरेंट्स को बताना बिल्कुल भी समझदारी नहीं है हर काम पूछ कर करना अपने पार्टनर को इग्नोर करते हुए हर निर्ने में अपने पेरेंट्स को इन्वाल करना बिल्कुल भी सही नहीं है इसका असर आपकी शादेशुदा जिन्दगी को खराब कर सकता है ऐसी ही अगली वीडियो सुनने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए